नमस्कार। वास्तविक सम्मान और बनावटी सम्मान दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। कोई आपका वास्तविक सम्मान करे और कोई आपका बनावटी सम्मान करे, इन दोनों को कैसे पहचाने? आज के दौर में मैं आपको दावे से कह सकता हूं, तकरीबन 70% लोग एक दूसरे का बनावटी सम्मान करते हैं। ओनली 30% लोग किसी दूसरे व्यक्ति का या किसी अपने से बड़े व्यक्ति का वास्तविक सम्मान करते हैं। तो आपका भी कोई अगर बनावटी सम्मान करे तो कैसे पहचाने? बहुत से जनों ने मुझसे पूछा सर कि आजकल बहुत सारे लोग सर बनावटी सम्मान करते हैं, सर सामने तो क्या बात करते हैं और पीठ पीछे क्या बात करते हैं। तो सर कैसे पहचाने कि कोई अपना बनावटी सम्मान कर रहा है और कोई अपना वास्तविक सम्मान कर रहा है? यह चीज आपको जाननी बहुत जरूरी है, वरना हर कोई आपका कोई आपका बनावटी सम्मान करेगा, लेकिन आपको लगेगा नहीं यार, अरे वाह यार मेरा अच्छा सम्मान कर रहा है बहुत ही यार, आप कहोगे यार वाह वाह वो तो मेरा बहुत ही सम्मान करता है, लेकिन आपको क्या पता वो आपका बनावटी सम्मान कर रहा हो। आपके सामने तो जी हुक्म आइए बैठिए पधारिए ऐसे करता और आपके पीठ पीछे आपको तू तड़ाक की भाषा बोलता हो। वास्तविक सम्मान और बनावटी सम्मान में अंतर जान लेना। जो इंसान आपका बनावटी सम्मान करता है ना, उसको आप पहचान लेना और उससे दूरी बना लेना, क्यों जो, क्योंकि जो व्यक्ति बनावटी सम्मान करता है ना, वो कभी भी आपका दिल से सम्मान नहीं कर सकता है। वो पीठ पीछे आपको तू तड़ाक की भाषा से बोलेगा। अब जैसे मान लो बनावटी सम्मान और वास्तविक सम्मान, कोई आपका जैसे अगर बनावटी सम्मान करता हो ना, तो वो कैसे बात करेगा आज मैं आपको बताऊं। जैसे आप चार पांच जने बैठे हो या आप दो जने बैठे हो या चार पांच जने बैठे हो, ठीक है, तो साम जैसे कि आपका नाम अशोक है, सामने वाला क्या बात करेगा, असर अरे यार अशोक जी आप क्या कर रहे हो, अशोक जी आप क्या करते हो, अशोक जी आप क्या बिजनेस करते हो, मतलब आपको जी करके बुलाएगा, आपको सम्मान देगा, आपको आप कहकर बुलाएगा। आप चार पांच व्यक्ति बैठे उनके सामने, या आप अकेले हो तो भी आपको आप कहेगा, आपको जी करके बोलेगा, ठीक है, सबके सामने तो वो आपको सम्मान दे रहा, ठीक है। अब बनावटी सम्मान क्या होता है देखिए आप, अब वो कहीं दूसरे लोगों के सामने बैठा है और उस वक्त वो आपकी बात कर रहा है उन लोगों के सामने, तो उस वक्त वो क्या बोलता है ये देखिए आप। अब वो उस वक्त आप उपस्थित नहीं है, चार पांच दोस्त उसके साथ बैठे और वो बात कर रहा है, अरे यार वो अशोक, अरे वो अशोक तो ऐसे कह रहा था यार, अरे अशोक, अशोक तो वो बिजनेस करता है यार, उस बिजनेस में तो ऐसा कुछ नहीं है, अरे यार अशोक तो मेरे को ऐसे कह रहा था यार, अरे अशोक तो वो ऐसा ही है यार। मतलब वो आपके पीठ पीछे दूसरे लोगों के सामने आपसे तू तड़ाक की भाषा में बात करेगा। समझ लेना, जब आपके पीठ पीछे कोई व्यक्ति आपको तू तड़ाक की भाषा से बात करे आपकी अनुपस्थिति में, तो समझ लेना उसके मन में आपके प्रति दिल से सम्मान नहीं है। जो व्यक्ति, ध्यान रखना, वास्तविक सम्मान क्या होता है, जो व्यक्ति दिल से सम्मान करता है ना, वो आपके सामने भी आपको जी और आपको आप कर कर कहकर बोलेगा, और आपके पीठ पीछे भी, जैसे कि आपका नाम ही अशोक है और कोई व्यक्ति आप, आप नहीं हो वहां पे और चार पांच लोगों के बीच, बीच में बैठा और बात कर रहा, अरे यार वो अशोक जी ये कह रहे थे यार, अरे अशोक जी कहते हैं कि ये करना चाहिए यार, अरे अशोक जी तो वो कह रहे थे कि वो बिजनेस करते हैं। मतलब आपके पीठ पीछे भी आपको व्यक्ति सम्मान देगा, आपको आप कहकर बोलेगा, आपके पीठ पीछे भी आपको तू करके कभी नहीं बोलेगा। तो यह होता है वास्तविक सम्मान। अगर कोई आपका दिल से सम्मान करता है ना, तो आपके सामने भी आपको आप और जी करके बोलेगा, और आपके पीठ पीछे भी, मान लो आप नहीं हो तो भी किसी दूसरे व्यक्ति से बात कर रहा है तो भी वो आप और जी कर कर आपको पुकारेगा। यह होता है वास्तविक सम्मान। अब आपने भी बहुत से जनरल लोगों के मुंह से सुना होगा, दावा है मेरा आपसे, सुना होगा बिल्कुल, सत्तर परसेंट लोग ऐसे ही करते हैं, सामने तो आप कहकर बोलते हैं, जी करके बोलते हैं, और पीठ पीछे जब उसी व्यक्ति की बात होती है ना, तो क्या करते हैं, तू तड़ाक की भाषा से बोलते हैं, पीठ पीछे उस व्यक्ति को सम्मान नहीं देते हैं। तो समझ लेना कि अगर कोई व्यक्ति आपको पीठ पीछे सम्मान न देना, तो समझ लेना कि यह व्यक्ति मेरा वास्तविक सम्मान नहीं करता है, यह व्यक्ति मेरा सिर्फ बनावटी सम्मान करता है। तो यह बनावटी सम्मान और वास्तविक सम्मान में अंतर जान लेना। जो व्यक्ति वाकई में दिल से आपका सम्मान करता है ना, वह सबके लोगों के सामने भी आपका सम्मान करेगा और आपको जी करके बुलाएगा, और आपके पीठ पीछे भी जब दूसरे लोगों से बात करेगा तब भी आपके लिए सम्मानजनक वर्ड यूज करेगा, आपको सम्मान से संबोधित करेगा। तो वह होता है वास्तविक सम्मान। अगर कोई पीठ पीछे भी अगर आपको तू तड़ाक की भाषा बोल दे और सामने अगर आप और जी करके बोले तो उस, तो ऐसे सम्मान का क्या मतलब? ऐसे सम्मान से अच्छा तो आप किसी का सम्मान मत करना। अगर आपको अपनी पर्सनालिटी में, अगर आपको अपनी वैल्यू बढ़ानी है ना, आपको अपनी इंप्रेस लोगों से बढ़वानी है, तो ध्यान रखना कि लोगों के सामने भी उनका सम्मान करें, लोगों के पीठ पीछे भी उनका सम्मान करें।